जय हिंद, मैं Rajni Sood, सर्वहितकारी विद्या मंदिर Malerkotla से। प्यारे बच्चों, मैं आज आपके लिए एक वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। आशा कि आपको वीडियो पसंद आएगी। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है क्रिया। क्रिया क्या होती है? जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, सोना, पढ़ना आदि। ये तो क्रियाएं किसी के काम करने का बोध बता रही हैं, लेकिन कुछ क्रियाएं अपने आप होती हैं और कुछ क्रियाएं की जाती हैं। कैसे? चित्र में क्या दिख रहा है आपको? एक बालक दौड़ रहा है, तो दौड़ना क्या है? क्रिया। इसमें बच्चे खेल रहे हैं। इस चित्र में बच्चा गीत गा रहा है, गीत गाना क्या है? क्रिया। इसमें एक बालक बैठकर टेलीविजन देख रहा है, देखना क्या है? क्रिया। इस चित्र में बच्चे हंस रहे हैं। इस चित्र में दिखाया गया बच्चा कुछ लिख रहा है, लिखना क्या है बेटा? क्रिया। इस चित्र में बच्चे नृत्य कर रहे हैं, नृत्य करना क्या है? क्रिया। ये सब क्रियाएं हैं। अगले चित्र में आपको बच्चा खाना खाते हुए नजर आ रहा है और यहाँ पर बालक और बालिका पानी पी रहे हैं। इसमें खाना खाना और इसमें पानी पीना दोनों क्रियाएं हैं। पुस्तक पढ़ना, बालक क्या पढ़ रहे हैं? पुस्तक पढ़ रहे हैं। और इस चित्र में बालक क्या है? सो रहा है। सोना और पढ़ना क्रिया है। क्रिया दो प्रकार की होती है, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया में कर्म के साथ क्रिया होती है। इसमें बालक पुस्तक पढ़ रहा है और इसमें क्या है, बच्चे के हाथ में बैडमिंटन है और वो क्या कर रही है, खेलने के लिए जा रही है। हाँ जी, सकर्मक क्रिया, अमन क्या पढ़ रहा है? अमन पुस्तक पढ़ रहा है। इसमें सकर्मक क्रिया कौन सी है? पुस्तक पढ़ रहा है। अगले चित्र में रूपा क्या खेल रही है? क्या क्या खेल रही है? बैडमिंटन। क्या कर रही है? खेल रही है। ये क्या है? सकर्मक क्रियाएं।
अकर्मक क्रिया में कर्म के बिना क्रिया होती है। कैसे? इस चित्र में आपको दो बच्चे नजर आ रहे हैं। उन्होंने बैग टांगे हुए हैं और वो कहाँ जा रहे हैं? स्कूल की ओर जा रहे हैं। बच्चे कहाँ जा रहे हैं? बच्चे स्कूल जा रहे हैं। कौन स्कूल जा रहा है? बच्चे। कौन में, यानी ये अकर्मक क्रिया है। क्या वाले? सकर्मक क्रिया। कौन वाले? अकर्मक क्रिया। जा रहे हैं क्या है? अकर्मक क्रिया। धन्यवाद। आशा आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी। ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक और सब्सक्राइब करना और शेयर करना। धन्यवाद।